आज मैं आपके साथ बहुत ही tasty bhandare wali aloo ki sabji की रेसिपी शेयर कर रही हूँ और ये बहुत ही tasty लगती है, झटपट से घर में बन जाती है। तो चलिए बनाते हैं बहुत ही tasty सी bhandare wali aloo ki sabji. Welcome to amazing kitchen recipes. अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें। तो यहाँ पे मैंने चार से पाँच बड़े चम्मच तेल को गर्म कर लिया है। अब यहाँ पे मैंने कुछ खड़े मसाले लिए हैं, जिसमें एक छोटा चम्मच जीरा लिया है, छः से सात दाने काली मिर्च के, एक दालचीनी का टुकड़ा, दो हरी इलायची, दो लौंग, एक बड़ी इलायची और एक तेज़पत्ता लिया है। फ्लेम मैंने लो कर ली है, मसालों को थोड़ा सा सौते करेंगे, फ्लेम लो ही रखें। और इसमें अब डाल रही हूँ मैं एक चौथाई चम्मच हींग, तो हींग ज़रूर डालें। साथ में एक बड़ा चम्मच मैं डाल रही हूँ अदरक कूट करके। अब इसे थोड़ा सा सौते करेंगे और अब इसमें डाल देंगे सूखे मसाले। तो फ्लेम ऑफ कर रही हूँ मैं और इसमें डाल रही हूँ आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, दो छोटे चम्मच धनिया पाउडर, साथ में एक छोटा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। और अब फ्लेम ऑन कर लेंगे, लो रखेंगे और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी। तो केवल 20 से 30 सेकेंड ही आपको मसालों को सौते करना है। आधा छोटी चम्मच मैंने डाल दिया भुना हुआ जीरा पाउडर। अच्छे से मिक्स करेंगे और तेल सेपरेट होने तक इसे पकाएंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो कटे हुए टमाटर। तो मैंने बिल्कुल रफली चॉप करके दो टमाटर लिए हैं इस तरीके से कट करके। साथ में मैं डाल रही हूँ टमाटर की प्यूरी। तो मैंने दो टमाटर की प्यूरी बना करके लिया है। तो ये दोनों ही आपको डालने हैं इसी तरीके से और अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक और बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब मैं फ्लेम को कर लूँगी मीडियम में और टमाटर को मैं कवर करके पकाऊंगी जब तक जब तक कि टमाटर और सारे मसाले अच्छे से भुन ना जाएं और ऑयल ना सेपरेट हो जाए। तो तीन से चार मिनट हो गए हैं, टमाटर और सारे मसाले बहुत अच्छे से भुन गए हैं। ये देखिए ऑयल भी सेपरेट दिख रहा है। तो सारी चीज़ें अच्छे से भुनने के बाद इसमें डाल रही हूँ कसूरी मेथी भुनी हुई, तो हल्का सा क्रश करके डालिएगा। साथ में दो हरी मिर्च डाल रही हूँ साबुत, मैंने आ, कट करके स्लिट करके नहीं डाला है। तो अच्छे से मिक्स करेंगे। तो मिर्च आप अपने स्वाद अनुसार कम ज़्यादा डाल सकते हैं। आपको लाल मिर्च डालनी है इसमें साबुत वाली, वो भी आप डाल सकते हैं। तो इसे अभी थोड़ा सा और पकाएंगे। फ्लेम मैंने मीडियम हाई कर ली है। और इसमें डाल लेंगे अब थोड़ा सा हरा धनिया और हरा धनिया डाल के भी अभी बहुत अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। तो ये देखिए मसाले बहुत अच्छे से भुने हुए दिख रहे हैं। तो इसमें आप डाल देंगे एक छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर और इसी के साथ में डाल रही हूँ मैं आधा छोटी चम्मच अमचूर पाउडर यानी ड्राई मैंगो पाउडर। और अभी बहुत अच्छे से इसे मिक्स करते हुए एक से दो मिनट और भून लेंगे। मसाले इसमें जितने अच्छे से भुनते हैं, आलू की ये bhandare wali sabji उतनी ही ज़्यादा tasty लगती है।
और अब इसमें मैं डालूँगी पानी। तो यहाँ पे मैं तीन से चार बड़े कप पानी ऐड कर रही हूँ। तो पानी आपको अपने अकॉर्डिंग ऐड करना है, आपको कितनी पतली या कितनी गाढ़ी चाहिए। हल्की सी एक गाढ़ी होती है, बहुत ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं अच्छी लगती है। अब यहाँ पे मैंने हाफ के जी उबले हुए आलू लिए हैं। आलू को इस तरीके से हाथों से मैश कर लेंगे हल्का सा और इसे डाल दिया मैंने इस ग्रेवी में। अभी बहुत अच्छे से इसे मिक्स करेंगे और अब सब्जी को ढक्कन ढक के पकाएंगे छः से सात मिनट के लिए medium to medium high flame में बीच-बीच में चलाते रहेंगे। तो यहाँ पे सब्जी बहुत अच्छे से पक गई है। बीच-बीच में आप एक से दो बार ज़रूर चलाएं और ऑयल अच्छे से सेपरेट हो गया है। तो बस अब मैं फ्लेम को ऑफ कर दूंगी और इसमें डाल दूंगी हरा धनिया। तो यहाँ पे ये bhandare wali sabji बन करके बिल्कुल तैयार है। इसे आप गर्मा गर्म पूड़ियों के साथ में सर्व करिए, बहुत ही tasty लगती है। साथ में ये जो खड़े मसाले डाले थे इन्हें आप निकाल सकते हैं अब। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए, आपको बहुत पसंद आएगी। और अगर आपको हमारी recipes अच्छी लगती हैं तो आप Amazing Kitchen recipes को कर लें सब्सक्राइब। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें, साथ में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको हमारी recipes कैसी लगती हैं। Thank you for watching video.